हेलो दोस्तों, तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं आज का हमारा टॉपिक क्या है, Differentiabillity of A Function. क्या differentiability of function of one variable. इसके पहले जो चैप्टर है कंटिन्यूटी ऑफ फंक्शन, इसमें हमारे तीन लेक्चर ऑलरेडी बन चुके हैं। अगर आप अभी तक नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाकर तीनों लेक्चर देख सकते हैं, जिसमें हमने आपको कंटिन्यूटी, डिसकंटिन्यूटी इस सब के बारे में बताया है। तो चलिए बिना देर किए हुए आज के इस इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, जैसे कि हमने आपको बताया था कंटिन्यूटी चेक करने के लिए इसके पहले लेक्चर में, इसके पहले क्या लेक्चर नंबर टू में, इसके पहले चैप्टर में कि कंटिन्यूटी कैसे निकाली जाती है किसी फंक्शन की, तो बिल्कुल उसी तरीके से उस फंक्शन की डिफरेंशिएबिलिटी भी निकाली जाती है। कैसे? जैसे मान लेते हैं कोई फंक्शन है, क्या है कोई फंक्शन, क्या है एफ ऑफ एक्स है, कोई फंक्शन एफ ऑफ एक्स है और इसकी वैल्यू ओ, इसका हमको एक्स बराबर ए पर डिफरेंशिएबिलिटी चेक करनी है कि f x equal to a पर डिफरेंशिएबल है कि नहीं है। तो कैसे चेक करेंगे? तो इसके लिए जैसे हमने आपको कंटिन्यूअस में बताया था कि लेफ्ट हैंड लिमिट निकालेंगे और राइट हैंड लिमिट निकालेंगे, तो ठीक इसी तरीके से इसमें लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव का लिमिट निकालते हैं और राइट हैंड डेरिवेटिव का लिमिट निकालते हैं। तो लिमिट कैसे निकालते हैं ये हम आपको फार्मूला पहले लिख देते हैं। तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव का लिमिट जो होता है उसको दिखाते हैं एल एफ डैश ए से, ठीक है, और राइट हैंड डेरिवेटिव का जो लिमिट निकालते हैं उसको दिखाते हैं आर एफ डैश ए से। हम इसको हम इससे डिनोट करते हैं, ठीक है, डिनोटेशन है ये, ठीक है। अब देखिए इसका फार्मूला क्या होता है, तो इसका फार्मूला होता है limit h tends to zero f of a minus h minus f of a upon minus h. ये होता है लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की लिमिट का फार्मूला। और राइट हैंड डेरिवेटिव का लिमिट कैसे निकालते हैं, तो limit h tends to zero f of a plus h minus होता है, ये माइनस ही होता है, minus f of a upon h, ठीक है, ये होता है राइट हैंड डेरिवेटिव का फार्मूला। अब देखिए एक कंडीशन भी यहाँ पर होती है जो हमको फॉलो करनी होती है। कंडीशन क्या है कि लिमिट जो या आनी चाहिए लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की जो लिमिट आनी चाहिए वो फाइनाइट और यूनिक आनी चाहिए। क्या आनी चाहिए? फाइनाइट और यूनिक आनी चाहिए। और जो राइट हैंड डेरिवेटिव का लिमिट है ये भी फाइनाइट और यूनिक आनी चाहिए, फाइनाइट और यूनिक आनी चाहिए ये भी। अगर ये दोनों फाइनाइट और यूनिक आ गई तो और दोनों अगर बराबर हैं तो समझ लीजिए कि ये डिफरेंशिएबल होगा, फंक्शन हमारा डिफरेंशिएबल होगा। फाइनाइट और यूनिक आए और दोनों बराबर हों, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव दोनों की लिमिट जो हो वो फाइनाइट और यूनिक आए और दोनों बराबर हो, तो जो होगा हमारा फंक्शन वो डिफरेंशिएबल होगा। चलिए एक इंपॉर्टेंट कंडीशन है उसको भी हम आपको समझा देते हैं। डिफरेंशिएबिलिटी और कंटिन्यूटी में रिलेशन क्या होता है, रिजल्ट क्या है, इस बात पर थोड़ा गौर कीजिएगा जो हम सेंटेंस बोलने जा रहे हैं। सेंटेंस क्या है कि every differentiable function is continuous but converge is not true. मतलब कि जो अगर कोई फंक्शन डिफरेंशिएबल है, कोई फंक्शन अगर डिफरेंशिएबल है तो वो कंटिन्यूअस जरूर होगा, ये निश्चित है। लेकिन ये जरूरी नहीं है कि सभी कंटिन्यूअस फंक्शन डिफरेंशिएबल हों, ठीक है, ये चीज याद रखना। जैसे कोई फंक्शन है और ये बोल दिया गया कि ये डिफरेंशिएबल है, क्या है, डिफरेंशिएबल है। अगर वो बोल दिया कि डिफरेंशिएबल है तो आप तुरंत समझ जाइए कि ये कंटिन्यूअस भी होगा, क्योंकि अगर कंटिन्यूअस नहीं होगा तो डिफरेंशिएबल हो ही नहीं सकता, ठीक है। कंटिन्यूअस अगर कंटिन्यूअस अगर नहीं होगा वो तो वो डिफरेंशिएबल भी नहीं होगा, ये निश्चित होता है, ठीक है। लेकिन अगर बोल रहा है कोई कि ये फंक्शन क्या है, कंटिन्यूअस है, क्या है, कंटिन्यूअस है, फंक्शन अगर कंटिन्यूअस है तो ये फंक्शन डिफरेंशिएबल होगा या ना होगा ये निश्चित नहीं है, मतलब कि हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो ये रिजल्ट बहुत ज़रूरी है, आप इसको याद रखेंगे, ठीक है। रिजल्ट इंपॉर्टेंट है ये आपके लिए, ये क्वेश्चन में पूछ भी सकता है। चलिए अब एक दो क्वेश्चन लेते हैं डिफरेंशिएबिलिटी पर, और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेते हैं, एरू गैरू क्वेश्चन नहीं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेंगे जो कि आपको एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। चलिए उन क्वेश्चन को देखते हैं। तो हमने आपके सामने एक क्वेश्चन लिया है क्या कि check the differentiability of function f of x is equal to x sine x जब एक्स बराबर जीरो ना हो, और जब एक्स बराबर जीरो होगा तो फंक्शन की वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो क्या रहा है, at x is equal to zero f of zero is equal to zero हो जाएगा, ये बोल रहा है, ठीक है, इसका मतलब यही हुआ। चलिए अब हम एक बार लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव का लिमिट निकालते हैं और एक बार राइट हैंड डेरिवेटिव का लिमिट निकालते हैं। तो और अगर दोनों फाइनाइट यूनिक आई बराबर आई और इसके बराबर है तो समझ लीजिए फंक्शन डिफरेंशिएबल होगा। चलिए हम यहाँ लिखते हैं लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और यहाँ लिखते हैं क्या, राइट हैंड डेरिवेटिव। अब दोनों का हम अलग अलग निकाल के देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं। लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव में क्या होता है, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव में होता है क्या कि limit h tends to zero f of zero minus h minus f of zero upon minus h, ठीक है। चूंकि ए की वैल्यू यहाँ पर क्या है, जीरो है, हमने x टेंड्स टू ए पर लिया है। और राइट हैंड लिमिट में सेम ऐसा ही होगा, अपोजिट इसका क्या, h tends to zero f of zero plus h minus f of zero upon h, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। देखिए इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी चूंकि यहाँ पर आई है, इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी और इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, एफ ऑफ माइनस एच, यानी इसी फंक्शन में हम माइनस एच रख देंगे तो हमारा इसकी वैल्यू आ जाएगी। तो क्या हो जाएगा, limit h tends to zero minus h sine minus one upon h, ठीक है, अपान माइनस एच। ये आपको दिख नहीं रहा था लेकिन अब दिख रहा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर माइनस एच से माइनस एच कैंसिल हो जाएगा, क्या हो जाएगा, कैंसिल, माइनस एच से माइनस एच कैंसिल हो गया। और क्या होगा यहाँ पर, limit h tends to zero f of h हो जाएगा ये, और ये जीरो हो जाएगा। एफ ऑफ एच यानी कि यहीं पर हम एच रख देंगे तो वैल्यू आ जाएगी, ठीक है, फंक्शन में। तो क्या होगा, h sine one upon h upon h, तो इससे ये कैंसिल हो गया, बचा क्या, तो यहाँ बच रहा है limit h tends to zero sine minus one upon h, और यहाँ क्या बच रहा है, limit h tends to zero sine one upon h. ये आपको दिख नहीं रहा, सॉरी सॉरी सॉरी, ध्यान से, limit h tends to zero sine minus one upon h और limit h tends to zero sine one upon h. देखिए हमने आपको एक चीज़ बताया था कि साइन की वैल्यू जो होती है वो हमेशा कहाँ से होती है, जी ओ माइनस वन से, माइनस वन से प्लस वन के बीच में होती है साइन की वैल्यू, और यहाँ भी साइन ही है, यानी यहाँ इसकी भी वैल्यू माइनस वन से वन के बीच में है। हमको ये फाइनाइट नहीं पता है कि इसकी वैल्यू इतनी ही होगी, ठीक है। फाइनाइट मतलब ये फाइनाइट नंबर नहीं आ रहा है, तो फाइनाइट नहीं आ रहा है इसका मतलब क्या हुआ कि ये लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगा, और जब लिमिट ही नहीं एग्जिस्ट करेगा तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये हमारा फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होगा, ठीक है। So the function is not differentiable because the limit is, limit is oscillatory limit. क्या ऑसिलेटरी मतलब कि ऑसिलेट कर रहा है, फाइनाइट लिमिट नहीं आ रही है, ठीक है। तो चलिए अब एक एग्जांपल और लेते हैं, क्वेश्चन और लेते हैं, दूसरा क्वेश्चन देखते हैं जो कि डिफरेंशिएबल हो। तो एक डिफरेंशिएबल का भी क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि डिफरेंशिएबल हो। देखिए आपके सामने अगला क्वेश्चन जो है वो क्या है कि f of x equal to x mod x को चेक करना है at x equal to zero पर कि ये डिफरेंशिएबल डिफरेंशिएबल है कि नहीं है। चलिए सेम वही तरीका अपनाते हैं फिर से। तो देखिए हम एक्स बराबर जीरो है तो यानी कि एफ ऑफ जीरो की वैल्यू क्या हो जाएगी, एफ ऑफ इसमें जीरो रख देंगे तो ये पूरा का पूरा जीरो हो जाएगा, क्योंकि यहाँ भी जीरो यहाँ भी जीरो, जीरो हो जाएगा एफ ऑफ जीरो की वैल्यू। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम निकालेंगे लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव, ठीक है, इसको निकालेंगे। तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव में का क्या होता है, L L F dash zero, इसको हम इससे डिनोट करते हैं, ठीक है, आपको बताए भी थे। इसको लिखो चाहे ना लिखो, इसका कोई विशेष मतलब नहीं है। लिखेंगे limit h tends to zero f of zero minus h minus f of zero upon zero minus h upon minus h, ठीक है, अपान माइनस एच। यहाँ पर क्या होगा, limit h tends to zero f of zero plus h minus f of zero upon h, ठीक है, यहाँ पर माइनस एच, यहाँ पर एच होगा, ठीक है। अब आगे क्या होगा, देखिए limit h tends to zero, इसकी वैल्यू जीरो है तो इसको यहीं छोड़ दो, ठीक है, इसकी वैल्यू माइनस एच आएगी, अंदर अंदर माइनस एच आएगी, यानी हम इसी में माइनस एच रख देते हैं, तो क्या हो जाएगा माइनस एच और मॉड में माइनस एच, ठीक है, अपान माइनस एच। समझ में आई इतनी बात। आगे क्या होगा, limit h tends to zero f of h होगा, जीरो जीरो प्लस एच एच आ जाएगा, यानी इसी में हम एच रख देंगे, तो क्या हो जाएगा एच मॉड एच, ठीक है, अपान एच। समझ में आई इतनी चीज़। देखिए माइनस एच से माइनस एच कैंसिल हो जाएगा पूरा का पूरा, और मॉड ऑफ माइनस एच की वैल्यू क्या आती है, मॉड ऑफ माइनस एच की वैल्यू क्या आती है, तो वो आती है एच आ जाती है, ठीक है। मॉड के अंदर कोई भी चीज़ अगर माइनस में है तो वो प्लस में हो जाती है, आप लोग जानते होंगे, ठीक है। और इसकी वैल्यू अगर जीरो रखेंगे हम तो ये चाहे माइनस में हो चाहे प्लस में हो वो जीरो ही हो जाएगी। यहाँ पर भी वही काम, एच से एच कैंसिल, ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा। तो देखिए ये फाइनाइट आ रहा है, क्या आ रहा है, फाइनाइट आ रहा है ये।
फाइनाइट आ रहा है, फाइनाइट और यूनिक है। और क्या है कि ये दोनों बराबर भी हैं और ये दोनों इसके भी बराबर हैं, यानी कि क्या होगा हमारा ये फंक्शन, तो ये हमारा फंक्शन क्या होगा, डिफरेंशिएबल होगा। क्या होगा, differentiable, differentiable at x is equal to a. The function is differentiable at x is equal to a. तो आशा करते हैं कि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।